जो pregnancy के दौरान आप देखते हैं जो नाभि से गुजरने वाली डार्क लाइन, यानी प्राइवेट पार्ट से स्टार्ट होती है ये डार्क लाइन नीचे की तरफ से और ऊपर पूरे पेट से गुजरती है। अब इस डार्क लाइन में भी डिफरेंस देखने को मिलता है pregnancy में। पहले बात तो हम आपसे बात करें कि ये डार्क लाइन आपको चौथे पाँचवें महीने से दिखाई देना स्टार्ट होगी, बहुत हल्की सी, और धीरे धीरे pregnancy बढ़ती है, सातवां आठवां नौवां और महीने पे ये बहुत ज़्यादा गहरी डार्क लाइन होती जाती है। अब क्वेश्चन आपका ये आता है कि सर इस डार्क लाइन किसी के ये शॉर्ट बनती है यानी ओनली नाभि तक बनती है, किसी के ये पूरे पेट में बन जाती है, किसी के ये बनती नहीं है, या किसी के टेढ़ी मेढ़ी बनती है, तो क्या इसका क्या संकेत है? यानी आपका मोस्टली संकेत एक यही रहता है कि ladka hai ya ladki है, ये सर इससे पता चलता है क्या, या फिर आखिरकार ये क्यों बनती है, सभी में इक्वल क्यों नहीं बनती, इसकी पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में दूंगा। फर्स्ट पॉइंट हमारा ये आता है कि ये डार्क लाइन देखो बनना कब से स्टार्ट होती है। जैसे ही pregnancy होती है एक मंथ कंप्लीट होता है, पर ये डार्क लाइन आपके प्राइवेट पार्ट नीचे से स्टार्ट होती है। मैंने बोला कि शुरुआत में यूट्रस पेल्विस रीजन में होता है, जो प्राइवेट पार्ट वहीं होता है, पर जैसे जैसे बच्चा आपका ग्रो करता है, बढ़ता है, तो यूट्रस भी बढ़ता है, फैलना स्टार्ट होता है और धीरे धीरे ये पेट के अंदर धंसना स्टार्ट हो जाता है। यूट्रस आपका बच्चा ऊपर की तरफ आता है। जब भी ऊपर की तरफ आता है तो बच्चा यूट्रस एक आपकी जो पेट की स्किन है उस पर एक खिंचाव उत्पन्न करता है, समझ रहे हो आप। जब खिंचाव उत्पन्न करता है तो धीरे धीरे जैसे चौथा महीना आया, पांचवें महीने में और बच्चा बड़ा होगा और खिंचाव आएगा आपके पेट में, छठे महीने में और खिंचाव आएगा, सातवें महीने में और ज़्यादा खिंचाव आएगा, ऐसे आठवां नौवां महीना। तो जब स्किन पे खिंचाव आता है, और ये सेंटर लाइन में ही क्यों बनता है जबकि पूरे पेट में खिंचाव आता है? जब हमारे पेट में बच्चा ग्रो करता है तो वो हमारा पेट की स्किन फैलना स्टार्ट होती है, यानी खिंचना स्टार्ट होती है, और जब वो खिंचेगी तो हमारे स्किन के जो कोलेजन फाइबर होते हैं वो मिड में से जो सेंटर लाइन होती है वहाँ से टूटता है। तो हमारी जब भी स्किन डैमेज हो या हमारी स्किन को जब कोई नुकसान होता है तो हमारे शरीर में एक मेलेनिन नाम का पिगमेंट बनता है, और ये मेलेनिन नाम का पिगमेंट बनता है तो ये क्या होता है कि उस स्किन पे वहाँ जाके प्रोटेक्ट करने के लिए ऐसी नॉर्मल प्रोसेस होती है कि ये डार्क लाइन बनना स्टार्ट हो जाती है। हमारा शरीर का या हमारा रंग जो है ये भी एक मेलेनिन नाम का पिगमेंट ही डिसाइड करता है। जिसके शरीर में बहुत ज़्यादा मेलेनिन पिगमेंट होता है वो काला होता है, जिसके शरीर में मेलेनिन पिगमेंट कम होता है वो गोरा होता है। अब मेलेनिन पिगमेंट आप सोचेंगे कि ये कई बार आपको देखने को मिलेंगे चेहरे पे छाया, चेहरे पे भी ये मेलेनिन पिगमेंट काला काला धब्बे पड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। जब हमारे pregnancy में एक तो हार्मोनल चेंजेस होते हैं, जब ये हार्मोन चेंजेस होते हैं तो ये। और दूसरा हमारी स्किन जैसे पेट की है तो वो इंटैक्ट होती है, टूटती है तो उस टाइम ये मेलेनिन हमारे शरीर में ज़्यादा बनना स्टार्ट हो जाता है। एक तो हमारे पेट की सेंटर लाइन पे डिपॉजिट होना स्टार्ट हो जाता है और कई बार हमारे फेस पे जाके भी डिपॉजिट होना स्टार्ट हो जाता है। ये मोस्टली देखने को मिलता है प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन की वजह से, जो हमारा प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन pregnancy में बनता है। अब आपका क्वेश्चन ये, ये आता है कि सर किसी को तो सिर्फ नाभि तक ही बनता है, किसी के पूरे पेट में बनता है। तो अब मैं नाभि की बात करूं, जिसके नाभि तक बनता है इसका मतलब बेबी नीचे है, जो खिंचाव जहां ज़्यादा रहेगा वहां तक ही बनेगा। किसी का बेबी है जो ऊपर की साइड रहता है तो पूरे पेट पे खिंचाव आता है, तो पूरे पेट पे लाइन बन जाती है। किसी के बेबी नीचे की तरफ ही रहता है, या मोस्टली आप पूरे पेट पे देखोगे तो फर्स्ट pregnancy होती है, यानी महिला का पहली बार जो पेट और यूट्रस होता है बहुत टाइट होता है, क्योंकि पहली बार वो माँ बन रही है। दूसरी तीसरी बार माँ बनती है तो पेट थोड़ा लूज हो जाता है, तो बच्चा नीचे की तरफ ही रहता है, ज़्यादा जो ऊपर जाने की, अ, जोर नहीं लगता, इस वजह से उसकी डार्क लाइन कम बनती है। पर फर्स्ट लाइन जो pregnancy होती है, फर्स्ट pregnancy होती है, उसमें डार्क लाइन बहुत गहरी बनती है। फिर आता है कि किसी महिला की डार्क लाइन बनती ही नहीं है, पर जिन महिलाओं में जो गोरी होती हैं, मेलेनिन पिगमेंट, अ, नहीं होता उनके शरीर में, वो डार्क लाइन स्किन तो टूटती है, खिंचाव तो आता है, पर वो मेलेनिन पिगमेंट जो डिपॉजिट होते हैं वो होते ही नहीं है, तो वो डिपोजिशन नहीं होगा। अब ये मेलेनिन पिगमेंट कुछ हार्मोन की वजह से, और दूसरा होता है उसके महिला के जीन, यानी उसकी जीन डिपेंड करता है कि मेलेनिन पिगमेंट बनेगा या नहीं बनेगा। यानी और दूसरा एक पॉइंट और आता है कि ये हमारा मौसम के अकॉर्डिंग भी देखने को मिलता है। गर्मियों में हमारा टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो हम थोड़े से काले हो जाते हैं, आप देखेंगे गर्मियों में हाथ पैर आपके काले हो जाते हैं। तो ऐसे ही pregnancy में अगर गर्मियों में किसी का सातवां आठवां नौवां महीना चल रहा है तो उसके डार्क लाइन ज़्यादा देखने को मिलेगी, जबकि सर्दियों में कम देखने को मिलेगी। जैसे साउथ अफ्रीका है, वहाँ के लोग काले होते हैं और फिर वो जो nabhi ki line होती है वो और भी बहुत ज़्यादा काली होना स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि उनके शरीर में बहुत मात्रा में ज़्यादा मेलेनिन नाम का पाया जाता है। हमारी स्किन क्या है, सनलाइट से डैमेज होने की कोशिश करती है, तो हमारा शरीर उसको बचाने के लिए मेलेनिन नाम का पिगमेंट बनाता है और ये पिगमेंट ही वहाँ डिपोजिशन होना स्टार्ट होता है। ये लाइन आप देखोगे तो दूसरे तीसरे महीने से ही बनना स्टार्ट हो जाएगी, पर वो सिर्फ शुरुआत में पेट में, अ, पेल्विस पार्ट में ही रहता है यूट्रस, यानी बच्चा नीचे ही रहता है तो नीचे बनती है। जैसे जैसे बच्चा ऊपर जाएगा वैसे वैसे ये लाइन बनेगी। इसका मतलब ये कभी भी नहीं हो सकता कि ये डार्क लाइन टेढ़ी है या गोरी है या हल्की है, इससे ladka ladki का संकेत जो कई बार यूट्यूबर ने बता रखा है। और मैं ये कहता हूँ कुछ अच्छा वीडियो देखो, क्या हमेशा लड़का और लड़की का ही वीडियो देखते रहते हो, क्योंकि मैं अच्छा वीडियो बनाता हूँ वो आप देखते नहीं हो। अब एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा और पूछा जाता है, क्या डार्क लाइन से, अ, लड़का है या लड़की है जो भी पेट में है, किस, कोई डाउट नहीं है, बट क्या वो गोरा और काला होने का संकेत मिलता है क्या? यानी मेरा कलर ले लो चाहे आपका कलर ले लो, हमारे शरीर में जीन होते हैं, यानी जब बच्चा, अ, क्रोमोसोम होते हैं, एक, अ, पिता का आता है एक माता का आता है, वो क्रोमोसोम मिलते हैं। अब उसमें से कुछ गुण तो माता के आते हैं, कुछ पिता के आते हैं। जिनके माता पिता गोरे हैं तो उनके चांस रहते हैं बच्चा गोरा होने का। जिनके माता पिता काले होते हैं, जिनके चांस रहते हैं बच्चा काले होने का। अब क्या होता है कि जो गोरी महिला है, आपने भी देखा होगा उसके पेट पे लाइन बहुत हल्की बनती है या बनती नहीं, जो काली महिला है उसके बहुत ज़्यादा बनती है। किसी बच्चे के माता पिता गोरे हैं और उस पेट पे लाइन बन रही है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो काला होगा बच्चा इस बार, नहीं, उनका बच्चा गोरा हो सकता है क्योंकि जीन पे डिपेंड है, है ना। माता पिता का कौन सा जीन आए, कई बार ऐसा भी होता है माता पिता के जीन में उसके दादा दादी के या नाना नानी के जीन भी छुपे रहते हैं और वो ती, तीसरी पीढ़ी में बाहर आ जाते हैं, है ना, दोहिता दोहिती में आ जाते हैं या पोता पोती में वो जीन आ जाते हैं, तो वो दादा दादी का रूप ले लेता है या तो उनका रंग आ जाता है, कई बार उनकी शक्ल मिलती है। तो ये मोस्टली जीन पे डिपेंड है। ये लाइन से कभी डिसाइड नहीं कर सकते कि pet me ladka hai ya ladki है, इस लाइन से कभी डिसाइड नहीं कर सकते बच्चा गोरा होगा या काला होगा। अब बात करें कि इन चीज़ों से भ्रांति से बढ़ के आप कुछ अच्छा वीडियो देखा करें। मैं हूं मिस्टर श्याम, एम्स हॉस्पिटल में। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।